नमस्कार, स्वागत है आपका learning shots में। तो आज हम बात करेंगे गिटहब का एक नया टूल आया है Copilot, इसके बारे में। तो जैसा कि अभी हाइप हो, हो चुका है ऑलरेडी कि ये कोड जनरेट करता है ऑटोमेटिकली, तो अब समझना ये है कि क्या कोड लिखना बिल्कुल बंद हो जाएगा, डेवलपर्स को कोड लिखना नहीं पड़ेगा, जब सब अपने आप कोड डेवलप हो जाया करेगा तो डेवलपर्स क्या करेंगे, या फिर तो ये हेल्पफुल है या अभी हाइप है क्या है, तो ये आज आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे इसके बारे में, और जो भी इसकी हाइलाइट्स हैं, जो जो इसके फीचर्स हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो आइए आगे चलते हैं। तो तो इसका नाम है GitHub Copilot, because GitHub के साथ जो है जो OpenAI का जो एक बेसिक प्लेटफॉर्म है उसके इंटीग्रेशन के साथ ये बनाया गया है, इसका नाम Copilot रखा है। तो पावर्ड बाय OpenAI, तो OpenAI का जो जो बैकग्राउंड है वो OpenAI का कोड है, इसमें जो यूटिलिटी है या कह सकते हैं आप जो AI बेस्ड मेन जो मशीनरी इसके पीछे काम कर रही है tool generate tool code generate करने के लिए, वो OpenAI का। तो OpenAI तो सब लोग जानते हैं, एलॉन मस्क फाउंडर है उसके। तो ये करता क्या है, तो ये किस बेसिस पर काम करता है बेसिकली, तो ये ट्रेंड है already billions of lines of public code. तो जैसे गिटहब में लोगों की पब्लिक रिपोजिटरी होती है और प्राइवेट रिपोजिटरी होती है, तो तो जो पब्लिक रेपोज हैं लोगों की, उस सब की एनालिसिस करके एआई पे डेटा ट्रेन किया गया है, और उसके हिसाब से इसका जो पूरा एक इंजन है वो इस तरह से काम करता है, जितना भी बिलियंस और लाइंस ऑफ कोड गिटहब पे पड़ा हुआ है उसको ये अंडरस्टैंड करके उसका कॉन्टेक्स्ट समझ के उसके बाद ये कोड सजेस्ट करता है और कोड जनरेट करता है। और बेसिकली करता क्या है तो ये अगर आपका थर्ड पॉइंट पढ़ेंगे राइट, तो ये सजेशन जो लेता है, ऐसा नहीं है कि केवल जो जैसे आप एक्लिप्स वगैरह या जो भी आप विजुअल स्टूडियो वगैरह यूज़ करते हैं उसमें नेक्स्ट जो कीवर्ड होता है या नेक्स्ट पैरामीटर होता है उसका सजेशन आता है या फंक्शन के पैरामीटर्स होते हैं, लेकिन ये क्या होता है, ये पूरी की पूरी लाइन, पूरा पूरा फंक्शन को सजेस्ट करता है आपके एडिटर के अंदर और उसके साथ इंटीग्रेट हो जाता है आपका जो एडिटर है उसके साथ। तो इसके बाकी और भी फीचर्स हैं, क्या काम करता है, कैसे काम करता है, तो आइए आगे डिस्कस करते हैं। तो ऑटो कंप्लीट, तो ऑटो कंप्लीट जैसे कि डिस्कस किया हम लोगों ने अभी कि एक्लिप्स में या आपके और भी जो आईडीज होते हैं उसमें ऑटो कंप्लीट बेसिकली जो होता है कि आपका नेक्स्ट या तो फंक्शन पैरामीटर या फिर जो भी है छोटा मोटा बेसिक जो एडिटर की फंक्शनलिटी है वो आगे का ऑटो कंप्लीट करता है। लेकिन ये ऑटो कंप्लीट से थोड़ा सा आगे है, उतना ही है या थोड़ा फैंसी है, क्या है, तो बेसिकली इसके पीछे है कोडेक्स। तो कोडेक्स जो है वो प्लेटफॉर्म है OpenAI का, जो कि इसके पीछे का जो पूरा इंजन है वो कोडेक्स ही है एक्चुअली। तो कोडेक्स के बारे में अलग से एक वीडियो बना सकते हैं, अदरवाइज आप बेसिक गूगल करेंगे तब आपको पता चल जाएगा कोडेक्स है क्या, राइट। तो और ये जो है ये पूरा कॉन्टेक्स्ट यूज करता है, जो कि आप चाहे आप कमेंट में प्रोवाइड कर रहे हैं या किसी पर्टिकुलर स्ट्रिंग में, कुछ भी, मतलब तो इट टेक्स द कॉन्टेक्स्ट कि आपका क्या कॉन्टेक्स्ट है इस कोड का, इस पर्टिकुलर क्लास का या इस पर्टिकुलर फंक्शन का, इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट का। तो बहुत ही लोकलाइज्ड कॉन्टेक्स्ट लेता है, उसके बाद आपको कोड जनरेट करता है उसके हिसाब से। और जो कमेंट्स हैं, राइट, कमेंट्स में आप आप कमेंट लिखिए, कमेंट में अपना लॉजिक डिस्क्राइब कीजिए, उस लॉजिक को पढ़ के ये आपका कोड जनरेट करेगा आपके लिए। तो वो भी जो कोड कैसे जनरेट करेगा, आपने जो कमेंट लिखा तो आप पूरा जिसको billions of lines of code का जो डेटाबेस है उसमें जाके देखता है कि अगर इस तरह का कुछ किसी ने ऑलरेडी लिखा हुआ है तो उस टाइप का कोड ऑटोमेटिकली जनरेट करेगा। हो सकता है वो बेस्ट प्रैक्टिसेस के बेसिस पर हो, वर्स्ट प्रैक्टिसेस के बेसिस पर भी हो सकता है वो कोड सजेशन। तो वो हम आगे चल के डिस्कस करेंगे ये कितना इफेक्टिव है। तो इसके अलावा क्या करता है, तो आइए आगे चलते हैं। व्हाट एल्स, राइट। सो एक चीज़ और है इसमें, बहुत अच्छी चीज़ है, जैसे बहुत सारे रिपीटेटिव कोड जो होता है ना, सेम क्लास सेम फंक्शन उस सब में, तो तो बहुत सारा जो रिपीटेटिव कोड है ये ये वो ऑटो फिल करता है, आपको बार बार लिखने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। दूसरा है कि आप अपने जो, जैसे आप जावा में कोडिंग करते हैं तो आप जैसे जो आपके टेस्ट केसेस होते हैं, जैसे जे यूनिट वगैरह, तो आप पूरा यूनिट टेस्ट का पैकेज जो है वो इंपोर्ट कर सकते हैं और उसके बाद ये जो है आपको सजेस्ट करेगा कि आपका जो कोड के हिसाब से कौन सा टेस्ट केस मैच कर रहा है, राइट। तो बहुत ही अच्छा फीचर है वो। दूसरा है, तीसरा है कि जो है ये आपको सजेशंस की जो है लिस्ट बताता है कि मान लीजिए आपको दो तीन सजेशंस देगा based on the database, right, कि ये पॉसिबल ऑप्शंस हैं इस कोड के, तो उसमें से आप चूज कर सकते हैं कि कौन सा कोड आपके लिए बेटर है जो ऑल्टरनेट्स जो इसने प्रोवाइड कराए हैं, और उसमें से भी आप उसको एडिट कर सकते हैं। आपको लगता है कि नहीं यार ये मेरे हिसाब से उतना फिट नहीं हो रहा है, तो आप उसको एडिट भी कर सकते हैं। तो वो एक बहुत अच्छा फीचर है कि आपको एक तरह के एक कॉन्टेक्स्ट के बेसिस पर आपको दो तीन तरह का कोड सजेशन कोई दे रहा है, उसके हिसाब से आपने उसको सिलेक्ट किया और एडिट करना तो एडिट कर लिया, राइट। तो ये काम कैसे करता है, तो आइए आगे चलते हैं। बहुत ही बेसिक डायग्राम है। आप जैसे अगर देखेंगे इस तरफ तो OpenAI का जो कोडेक्स मॉडल है वो पूरा एआई मॉडल है, वो ट्रेंड है, जो पब्लिक कोड है, जो इंटरनेट पे, गिट पे, जितना भी पब्लिक रेपोस में जो कोड्स पड़े हुए हैं लोगों के, उस पर पूरा डेटाबेस ट्रेन किया गया है और फिर आपका ये GitHub Copilot बनता है। अब ये सर्विस क्या करती है, आपका जो एडिटर होता है उस एडिटर के साथ जो है कॉन्टेक्स्ट रीड करता है, उसके हिसाब से ये वापस कोडेक्स से सजेशन लेके आपको सजेस्ट करता है। तो ये इसकी बेसिक हाई लेवल फंक्शनलिटी यही है। अगर आप देखेंगे इस तरफ राइट साइड में जो आपका एडिटर है और जो एडिटर जो कॉन्टेक्स्ट रीड करता है, सजेशन देता है, फिर सजेशंस को इम्प्रूव भी करता है बेस्ड ऑन इनपुट की। जैसे आपने कुछ एडिट किया, मॉडिफाई किया, तो वो इसके लिए एज ए इनपुट जाता है कि ये किसी ने मॉडिफाई किया तो this can also be one of the way, right. तो वो वो सजेस्ट होके उसके डेटाबेस में चला जाता है। तो ये है इसकी बेसिक फंक्शनिंग, राइट। तो आइए आगे चलते हैं। Is it perfect, right? So simple answer no, because अभी पायलट मोड में है, अभी पब्लिकली आया नहीं है। आपको अगर ये ट्राई भी करना है तो अगेन आप इसके लिए रजिस्टर करेंगे, आपका नाम वेट लिस्ट में आएगा, उसके बाद आपको एक्सेस मिलेगा। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि इसके पीछे बहुत ही हैवी एआई का इंफ्रास्ट्रक्चर है, तो वो अगर सबको पब्लिकली एक्सेस दे देंगे तो it's extremely high cost, right. तो ऐसे लिमिटेड बेसिस पे अगर आपका यूज केसेस जस्टिफाई है तो उसके हिसाब से आपको इसका एक्सेस मिल जाएगा। और जो है कोड है ना, वो मतलब ये आपका जो लोकल कॉन्टेक्स्ट है उसको समझने की कोशिश करता है कि आपने जो कमेंट लिखी है या आपका जो प्रोजेक्ट बना रहे हैं आप उससे क्या कॉन्टेक्स्ट है उसका आपसे कोड जनरेट करता है। तो हो सकता है वो मतलब इट मेक्स सेंस और it may not make sense, right. मतलब हो सकता है बहुत ही बकवास आपको सजेशन दे ले, आपके लिए यूजलेस हो। फिर है कि आ, अच्छा काम कराना है इसे तो कैसे कराना है, राइट। तो उसके लिए है कि आप अपने कोड को स्मॉल स्मॉल फंक्शंस में डिवाइड करें तो इसकी परफॉर्मेंस थोड़ी सी बेटर है। और काफ़ी इन्होंने ट्राई किए कि जो पाइथन के कुछ कोड्स को ऑटो सजेस्ट करके I think fifty seven percent type से कुछ इनको एक्यूरेसी मिली उसमें। तो आई थिंक अभी काफ़ी इसमें इंप्रूवमेंट बाकी है, लेकिन इंप्रूवमेंट तभी होगा जब इसको लोग यूज़ करना स्टार्ट करेंगे, क्योंकि जितने ज़्यादा इसको इनपुट मिलेंगे डेटा ट्रेन करने के लिए उतना ही मैच्योर होता जाएगा। मतलब टिपिकल एआई का कॉन्सेप्ट ही वही है, more you train more you gain, right. So और अभी क्या है कि अभी केवल विजुअल स्टूडियो के साथ सपोर्टेड है, तो आपका जो एडिटर है उसके साथ जो एक्सटेंशन है वो इसका विजुअल स्टूडियो के साथ अवेलेबल है। तो ये है इसके बारे में बेसिक की हाईलाइट्स, फीचर्स, फंक्शन। तो आ, लेकिन फ्यूचर में ये काफ़ी हेल्पफुल हो सकता है डेवलपर्स की प्रोडक्टिविटी बढ़ाने में। डेवलपर्स की जॉब तो कहीं नहीं जाने वाली है, लेकिन डेवलपर्स की प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के लिए इनफैक्ट अगर आपके पास कुछ आइडियाज़ हैं, इनफैक्ट आप कुछ प्रोडक्ट पर काम कर रहे हैं, तो focus on implementation, right. Coding तो आपको करने के लिए ये मतलब हेल्प मिलेगी, इससे थोड़ा प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी और आप जिस चीज़ को अचीव करना चाहते हो उसे आप जल्दी अचीव कर लें। इसलिए जॉब का कोई खतरा नहीं है, क्वालिटी इंप्रूव होगी एंड आपको एक्सेस मिलेगा एक से एक अच्छे कोड का, एक से एक बुरे कोड का भी obviously because it's a public library. उसके हिसाब से uh, मतलब ये आप ये बोल सकते हैं कि आपने एक असिस्टेंट हायर कर लिया जो आपको हमेशा हेल्प करता रहेगा कि कोड कैसे करना है, क्या क्या ऑल्टरनेट सॉल्यूशंस हैं, कमेंट लिख दिया उसका जनरेट कर दिया, तो आप जिस आइडिया पे काम कर रहे हैं उसमें आपका कोडिंग में टाइम थोड़ा सा कम वेस्ट होगा, आप एक्चुअली मेन आइडिया पे काम कर सकते हैं। तो ये था अपना GitHub Copilot। तो आज के लिए बस इतना ही, और ऐसे न्यू ट्रेंडिंग टॉपिक्स हम लेके आते रहेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू, धन्यवाद।